नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, तीस दिन में सरसों तेल से चार बार आपने अगर लगा लिया बालों में तो घुटनों तक लंबे और जितना आपने सोचा नहीं होगा उतने लंबे हो जाएंगे आपके बाल। यह है आज का टॉपिक आप सभी के लिए। अपने बालों से हर किसी को प्यार होता है, बाल हमारी खूबसूरती में चार चांद लगा देते हैं, लेकिन कई बार कुछ कारणों की वजह से बाल झड़ने, टूटने या कमज़ोर हो जाते हैं। अपने बालों के लिए कई तरह के प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करते हैं जो बेनतीजा रहता है। बालों के कमज़ोर होने का कारण गलत खान-पान, गलत लाइफस्टाइल और प्रदूषण है। अगर आप लंबा और घना बाल पाना चाहते हैं तो इस उपाय को अपनाएं, आपको अवश्य लाभ होगा। जी हाँ, आइए जान लेते हैं बालों को लंबा, काला और घना करने के लिए कौन सा उपाय है सबसे ईजी। जी हाँ, उपाय के लिए आप नोट कीजिए, 50 ग्राम आपको रीठे का पाउडर चाहिए होगा, 100 ग्राम सूखे आंवले का पाउडर और 100 ग्राम सरसों ऑयल चाहिए होगा आपको। अब इन तीनों को लेकर के आपको एक मिश्रण तैयार कर लेना है। इस मिश्रण को एक बॉटल में डाल करके तीन दिनों के लिए छोड़ देना है, यानी कि रख देना है। फिर इस मिश्रण को नहाने से दो घंटे पहले बालों में लगाना है और दो घंटे बाद गुनगुने पानी से धो लेना है। आपको इस मिश्रण को महीने में सिर्फ चार दिन लगाना है और ऐसा करने से अवश्य ही आपको फ़र्क नज़र आने लगेगा। जी हाँ दोस्तों, बस आपको ध्यान रखना है कि ये जब भी आप लगाएं तो कोशिश करें कि आप नहाते वक्त लगा लिए तो रात को सोने से पहले एक बार आप ध्यान से बालों को ऑयल लगा करके ढक लें या फिर सप्ताह में एक दिन ऑयलिंग ज़रूर करें जब भी कर सकें आप। इसके अलावा हेयर्स का केयर करना बहुत ज़रूरी है। अगर डैंड्रफ लगे तो आप नींबू या दही का प्रयोग करें बालों के लिए, जिससे कि डैंड्रफ गायब हो जाएंगे। इससे भी बाल कमज़ोर होते हैं तो वो भी नहीं होंगे इसकी सहायता से। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।